असलाम अलेकुम जी, so in this lesson we are going to sketch our logo design concepts तो इसके लिए सबसे पहले हम words को write कर लेते हैं कि mind mapping में हमने कौन-कौन से words check किये थे so यहां पर कुछ से words को write down कर लेते हैं जैसा कि we have leaf इसके लाबा water हमारे पास है यह हम यहां पर drops को लिख सकते हैं चीक है इसके लाब हमारे पास एक क्राउन था और we have heart हमारे पास है ठीक है तो हम इन सारे words को use करते हुए कुछ sketching करेंगे एक हमारे पास एक और लिख लेते हैं flow को तो representation हमने इन keywords की दीनी है ठीक है तो sketching start करने से पहले मैं इस capacity यहां से कम कर लेता हूँ या इसको यहां से gray कर लेते हैं ठीक है तो let's start with the different concepts जैसा कि अगर हम leaf को देखें तो अब कोशिश यह भी होगी कि मैं character V को किसी तरह से रिप्रेजेंट करूं अपने in sketch sketches के अंदर ठीक है तो एक और sketch करते हैं V symbol के साथ right तो मैं यहां पर different sketch place करता हूँ so let's see कि हम फिर किस results पर पहुंचते हैं और उसमें से हम एक sketch को choose करेंगे करते हैं स्केचेज क्रीईट की हैं अच्छा जी मैं यहां पर कुछ sketches क्रिएट की हैं इसके बाद जो हमें यहां पे कुछ बहतर लग रहे हैं उसको थोड़ा सा पॉइंट आउट कर लेते हैं जैसा कि I think this is looking good इसके अलावा जी this one looks good तो इसको हम थोड़ा सा मजीद refine करते हैं तो यहां पे मैं अपना वापिस brush ले लेता हूँ पैंसिल को थोड़ा सा डाक कर लेता हूँ और यहां पे जो अपने strokes हैं उनको मजीद थोड़ा सा बहतर करते हैं ठीक है तो हमारे पास यह थोड़ा सा डाक हो गया इसके लावा जी अगर आप किसी और object को लेके जाना चाहते हैं next step के उपर इसकी lines को भी थोड़ा सा डाक कर लेते हैं let's see कि यह हमारे पास क्या result produce करता है ठीक है तो उसकी जो actual shape है वो आपको नज़र आना शुरू हो जाएगी के what kind of a logo it is going to be तो let's give it a try इसको हम illustrator में लेके जाते हैं और वहां जाके इसको vectorize करके देखते हैं के लोगों किस तरह का बन के हमारे सामने आता है तो यहां पर आपको मुख्लिफ चीज़े नज़र आएंगी आपको यहां पर leaf भी नज़र आ रहे हैं और आपको यहां पर वी जो initial है वो भी इस logo के अंदर नज़र आ रहा है इसके लावा इसमें आप मजीद और भी concept shared कर सकते हैं but we will go with this one so see you in the next lesson